आज का यह वीडियो हमारा है R O A R O exam जो होता है आपका U P P C U P P S C के द्वारा कराया जाता है aro और ए aro का एग्ज़ाम, उससे संबंधित है। 2016 का जो आपका question paper हुआ था ro aro का, वही पेपर है। 2016 का ro aro का प्रीवियस ईयर का पेपर है। ये प्रीवियस ईयर का पेपर इसलिए आप लोगों को देखना चाहिए क्योंकि जो एग्ज़ाम में, नए एग्ज़ाम में जो आपका होगा दिसंबर में इसकी डेट रखी गई है। कुछ क्वेश्चन क्या होते हैं प्रीवियस एग्ज़ाम से रिपीट कर दिए जाते हैं और उसके साथ ही साथ हमें इस चीज़ का पता चलता है कि हमारा पैटर्न क्या है, किस किस तरह से पैटर्न चल रहा है, क्या एग्ज़ाम का कैसे पूछ रहा है किस एग्ज़ाम में। तो इसलिए प्रीवियस प्रश्न पत्र को हल करना आवश्यक होता है। तो आप इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आए, उसके साथ ही साथ जो क्वेश्चन का पैटर्न है वो भी समझ में आए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को अपने। प्राग ऐतिहासिक काल, ये पहला वीडियो जो है आपका जो वीडियो में पहले क्वेश्चन है प्राग ऐतिहासिक काल प्राचीन इतिहास से संबंधित है। तो प्राचीन इतिहास में प्राग ऐतिहासिक काल का पहला क्वेश्चन है। तो इसमें पूछा गया पहला प्रश्न, निम्नलिखित सभ्यताओं का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम कौन सा है? उत्तर से दक्षिण का क्रम सही से पूछ रहा है। तो ऐसे कुछ प्रश्न मिल जाते हैं जो कि हमें नहीं पता होते हैं, तो अगर इनसे संबंधित आए तो इसलिए प्रीवियस ईयर के question paper देखने चाहिए। तो इसका जो आंसर होगा वो डी ऑप्शन है, एजटेक, माया, मुस्का और इंका। इसका यहाँ पर विश्लेषण भी दिया गया है, व्याख्या भी दी गई है, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें कहा गया है कि उल्लेखनीय है कि एजटेक सभ्यता जो है उसका विस्तार मेसो अमेरिका के उत्तरी भाग में और माया सभ्यता का विस्तार मेसो अमेरिका के दक्षिणी भाग में तथा मुइस्का सभ्यता का विस्तार अमेरिका महाद्वीप के कोलंबिया के पूर्वी भाग में, जबकि इंका सभ्यता का विस्तार दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी भाग में था। मेसो अमेरिका के अंतर्गत मध्य मैक्सिको से लेकर Belize, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua तथा उत्तरी कोस्टारिका तक का क्षेत्र शामिल होता है। अब अगला प्रश्न जो है वो वैदिक सभ्यता से है। आप, मैंने जो वीडियो दिया है आपको जो प्राचीन इतिहास से संबंधित है, आप देखेंगे अगर वैदिक सभ्यता से प्रश्न आया है तो वहाँ से ज़रूर आपका मिलेगा उसका आंसर। तो वैदिक सभ्यता में क्या पूछ रहा है कि ऋग्वेद है किस चीज़, ऋग्वेद में क्या किस चीज़ का उल्लेख किया गया है? तो ऋग्वेद में आप देखेंगे स्रोतों का उल्लेख किया गया है, प्रार्थनाओं का उल्लेख किया गया है, तो ऋग्वेद में उसका उल्लेख किया गया है। और ऋग्वेद के बारे में डिटेल में बताया है। तो इसमें देखिए ऋग्वेद जो है ब्राह्मण साहित्य का सबसे प्राचीन ग्रंथ है। सबसे पहले तो ऋग्वेद क्या है, सबसे प्राचीन ग्रंथ है। इसका मुख्यतः स्रोतों का संकलन इसमें किया गया है। ऋग्वेद में कुल दस मंडल हैं, क्योंकि आपका पहला मंडल और दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया था और बाकी पुराने हैं। दो से सात सबसे प्राचीन है, दो से सात मंडल सबसे प्राचीन हैं। जिस तरह हमारे यहाँ अध्याय होते हैं, अध्याय एक, अध्याय दो, उसी तरह उसमें मंडल का उल्लेख किया गया है। उसमें कुल दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। ऋग्वेद के मंत्रों को यज्ञों के अवसर पर देवताओं की स्थिति हेतु किया जाता था। जो उस मंत्रों का उच्चार करते थे जो ऋषि, उनको होत्री कहा गया। क्या कहा गया? होत्री कहा गया है। अगला जो प्रश्न है वो बौद्ध, जैन, भागवत एवं शैव धर्म से संबंधित है। इसमें प्रश्न पूछा गया है कि बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था। तो जो बुद्ध द्वारा अंतिम उपदेश जिसको दिया गया था वो व्यक्ति कौन था? जो बौद्ध धर्म में आया था उसका नाम सुभद्र था, इसमें दिया गया है, और आनंद उनके प्रिय शिष्य थे। तो बुद्ध द्वारा बौद्ध धर्म में रूपांतरित अंतिम व्यक्ति सुभद्र था, जबकि आनंद उनका सर्वप्रिय शिष्य था, जिसके अनुरोध अनुरोध पर महात्मा बुद्ध ने क्या किया था? स्त्रियों को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। स्त्रियों को बौद्ध धर्म में दीक्षित करना ही क्या होता है, इसका मतलब कि कहा गया है कि जो भी धर्म महात्मा बुद्ध ने स्वयं कहा था कि जिस धर्म में स्त्रियां आ जाती हैं वो धर्म क्या होता है, उस धर्म का अगर एक हज़ार साल में किसी धर्म का विनाश हो रहा है तो पाँच सौ वर्षों में ही होने लगता है, अगर उसमें सम्मिलित हो जाती हैं तो। अगला प्रश्न है आपका मौर्य एवं मौर्योत्तर काल से। मौर्य एवं मौर्योत्तर काल में क्या पहला प्रश्न जो है इसका, निम्नलिखित शासकों में से किसके लिए एका ब्राह्मण प्रयुक्त किया गया? एका ब्राह्मण जो है गौतमी पुत्र सातकर्णी के लिए प्रयुक्त किया गया है, सातवाहन वंश के ही थे। एका ब्राह्मण अथवा अद्वितीय ब्राह्मण, एका ब्राह्मण अथवा अद्वितीय ब्राह्मण सातवाहन शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी। गौतमी पुत्र सातकर्णी से एक सीरियल भी आता है, फिल्म भी बन चुकी है, तो आप देखेंगे गौतमी पुत्र सातकर्णी बहुत ही बलशाली थे, ठीक है। तो गौतमी पुत्र सातकर्णी को बलश्री के नासिक अभिलेख में, बलश्री के नासिक अभिलेख में कहा गया है। क्या कहा गया है? अद्वितीय ब्राह्मण कहा गया है। गौतमी पुत्र सातकर्णी सातवाहन वंश का तेईसवां शासक थे। कौन से शासक थे? तो अगर आप उस तरह से पूछा गया उस तरह नहीं पूछा जाएगा, वही सेम क्वेश्चन दे सकते हैं कभी कभी, लेकिन हमेशा नहीं देते। लेकिन पूछ, पूछा जा सकता है सातवाहन का कौन से कौन से नंबर के शासक थे, तो तेईसवां शासक था तथा सबसे महान शासक थे, जिसके सैनिक विजयों की जानकारी इनकी माता बलश्री के नासिक प्रशस्ति से प्राप्त होती है। इनकी माता का नाम बलश्री था। अगला प्रश्न है गुप्त काल एवं गुप्तोत्तर काल, जो गुप्त और गुप्तोत्तर काल से प्रश्न है। समुद्र के समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित में से किसका लेख मिलता है? तो जहांगीर का लेख मिलता है। इसका हम विस्तार से देख लेते हैं। हरिसेन रचित, हरिसेन द्वारा रचित प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के विषय में जानकारी का एक प्रमुख स्रोत है, जिसमें जहांगीर का एक लेख, रानी कारुवाकी का लेख तथा अशोक के निर्देश भी इस पे खुदा हुआ है। यह अभिलेख मूलतः कौशाम्बी में स्थापित था, लेकिन अकबर द्वारा इलाहाबाद के किले में इसको स्थापित करवा दिया जाता है। बाद में अकबर अपने टाइम पीरियड पर करवा देता है।
अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है। इसमें एक तरफ दिया गया है क्या शासक, कौन से शासक थे, और एक तरफ दिया गया उनके द्वारा चलाई जाने वाली मुद्रा। तो आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो कुषाण वंश में आप देखेंगे सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के जो जारी किए गए थे कुषाण शासकों द्वारा ही जारी किए गए थे। तो स्वर्ण एवं ताम्र इनका सही है, इन्होंने स्वर्ण एवं ताम्र के सिक्के चलाए थे। गुप्त में स्वर्ण एवं रजत के सिक्के चलाए थे। गुप्त द्वारा सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के आपके जारी किए गए थे। अगला है सातवाहन। सातवाहन स्वर्ण के सिक्के चलाए थे। कालचुरी स्वर्ण, स्वर्ण रजत एवं ताम्र के चलाए थे। तो सातवाहन द्वारा स्वर्ण के सिक्के नहीं चलाए गए थे, इनके द्वारा सीसा, तांबा इस सब के सिक्के चलाए गए थे। तो इसमें दिया गया है उल्लेख कि सातवाहनों ने स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन बिल्कुल नहीं करवाया था। चांदी, तांबा, सीसा व पोटीन के सिक्के इन्होंने चलवाए थे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसका शिखर द्रविड़ शैली में बना हुआ है? तो द्रविड़ शैली जो है दक्षिण भारत की मंदिर बनाने की एक शैली है, उसका जो बना हुआ है आपका ग्वालियर का तेली मंदिर। ग्वालियर का तेली मंदिर द्रविड़ शैली में आपका बना हुआ है। ग्वालियर का तेली मंदिर नक्काशी मूर्तियां उत्तरी भारतीय शैली में है, जबकि द्रविड़ शैली में शिखर जो है वो द्रविड़ शैली में निर्मित किया गया है। इस मंदिर की वास्तुशैली हिंदू और बौद्ध दोनों वास्तुकला का मिश्रण इसमें समाहित किया गया। तो ये भी याद रखने की चीज़ है कि कौन सा ऐसा मंदिर है जिसमें वास्तुशैली में हिंदू और बौद्ध दोनों वास्तुकला का प्रयोग किया गया है, तो आपका ग्वालियर का तेली मंदिर। अगला प्रश्न है दिल्ली सल्तनत मध्यकालीन इतिहास का है। निम्नलिखित में से कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? तो इल्तुतमिश के शासनकाल में राजधानी आपकी दिल्ली थी। कुतुबुद्दीन ऐबक जो था उसके समय में लाहौर राजधानी थी, लेकिन जब इल्तुतमिश शासक बनता है तो उसने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित कर लेता है। तो इसमें दिया गया है ऐबक की मृत्यु के पश्चात इल्तुतमिश 1210 ईस्वी में सल्तनत की राजधानी को लाहौर से दिल्ली को स्थानांतरित कर देता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राजा मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था? तो मोहम्मद गोरी के द्वारा चंदावर का युद्ध जो हुआ था जयचंद्र उसमें पराजित हुआ था। ये हुआ था कब? ग्यारह सौ चौरानबे ईस्वी में हुआ था। और ये जो जयचंद था आपका गहड़वाल वंश का अंतिम शासक था। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस परिवार ने सर्वप्रथम अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? कई बार ये प्रश्न पूछा गया। कछवाहा। कछवाहा जो राजपूत वंश था उसने सबसे पहले किसके साथ स्थापित किए थे संबंध? अकबर के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। इसमें लिखा है आमेर के कछवाहा शासक भारमल अथवा बिहारीमल राजपूत राजा था जिसने अकबर की स्वाधीनता स्वेच्छा से स्वीकार की थी। पंद्रह ईस्वी में अजमेर में मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर अकबर की यात्रा के समय राजा भारमल ने उसे अपनी पुत्री हरखाबाई से विवाह का प्रस्ताव रखा था। तो हरखाबाई इन्हीं की पत्नी थी, जिसे अकबर ने क्या किया था, स्वीकार कर लिया था। अगला है सुमेलित करने का। सुमेलित करिए और इसको सही मतलब किसमें किसमें कैसे सुमेलित होगा। तो हाकिंस, हाकिंस जो हाकिंस हैं, उसके बाद टॉमस रो, मनुची, राल्फ फिश। तो हाकिंस का आप देखेंगे दूसरे नंबर पे हैं, किसमें, हाकिंस 1608 से 1611 ईस्वी में आए थे। फिर उसके बाद आपका टॉमस रो सोलह सौ पंद्रह सोलह सौ उन्नीस, फिर मनुची आपका है सोलह सौ तिरपन से सत्रह सौ आठ, राल्फ फिश आपके हैं पंद्रह सौ पचासी से पंद्रह सौ छियासी। तो ये सुमेलित करने का क्रम है, इसमें आपका बी ऑप्शन जो है वो सही होगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में किसने महाभारत के फारसी में अनुवाद किया था? तो बदायूनी, जो अब्दुल कादिर बदायूनी थे, इन्होंने महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था। महाभारत का रज्मनामा से फारसी अनुवाद अकबर के समय अब्दुल कादिर बदायूनी और फैजी द्वारा किया गया था। तो किसने किया था? बदायूनी ने। इसका नाम क्या था महाभारत का, जिस नाम से जब किया गया था फारसी में? तो रज्मनामा। फैजी द्वारा अनुदित अन्य ग्रंथों में योग वशिष्ठ, कालीयदमन, कालीयादमन और पंचतंत्र को फारसी में अनुदित किया गया है। निम्नलिखित में से किसका मकबरा भारत से बाहर स्थित है? तो जहांगीर का मकबरा जो है वो भारत से बाहर स्थित है, अर्थात लाहौर में स्थित है। किसका? जहांगीर का। कहाँ पर स्थित है? लाहौर में स्थित है। इसके मकबरे का निर्माण नूर जहां द्वारा करवाया गया था, जबकि हुमायूं का मकबरा दिल्ली में। इसमें अब आ जाएगा, पूछा जाता है हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में है। औरंगजेब का मकबरा औरंगाबाद में और जहांदार शाह का मकबरा कहाँ पे है? खुसरो बाग इलाहाबाद में स्थित है। अब अगला प्रश्न है, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो असम में चाय कंपनी की स्थापना सर्वप्रथम अठारह सौ उनतालीस में हुई थी। द असम कंपनी भारत की सबसे पुरानी व्यवसायी चाय कंपनी है, जिसकी स्थापना अठारह सौ उनतालीस में पाँच लाख की पूंजी के साथ की गई थी। तो ये याद रखना है, कंपनी कौन सी थी, द असम कंपनी कब हुई थी? अठारह सौ उनतालीस में। बस इतना ही याद रखना है। अब है पंद्रह नंबर प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? तो बख्त खां, जनरल बख्त खां जो था वह क्या था? वह वास्तविक शासक था। जैसे उस समय तो इनको सम्राट बनाया गया था बहादुर शाह जफर द्वितीय को, बहादुर शाह द्वितीय को, लेकिन उस समय बख्त खां वास्तविक शासक कौन था? बख्त खां। बख्त खां सारा काम काज देख रहा था, तो बख्त खां को साहब आलम बहादुर का खिताब बहादुर शाह द्वारा दिया गया था। अठारह सौ सत्तावन के क्रांतिकारियों में एक उपेक्षित किंतु महत्वपूर्ण नेता बख्त खान था, जिसे 11 मई अठारह सौ अट्ठावन को मुगल सेना नायक के रूप में विद्रोह का नेतृत्व संभाला था। बख्त खान को बहादुर शाह जफर द्वारा साहब आलम बहादुर का खिताब प्रदान किया गया था। अठारह सौ दिल्ली में एक विद्रोह न्यायालय की स्थापना भी की गई थी, जिसका प्रधान बख्त खां को बनाया गया था। अगला है स्वतंत्रता संग्राम एवं राष्ट्रीय आंदोलन। स्वतंत्रता संग्राम एवं राष्ट्रीय आंदोलन संबंधित प्रश्न है। इसमें आपका दिया गया है सूची एक और दो को सुमेलित करना है। पांडिचेरी, गोवा, ट्रावनकोर, मद्रास और इसमें आपको सुमेलित करना है। तो पांडिचेरी किसमें होगा? पांडिचेरी आपका जो है वो आपका फ्रेंच। उसके बाद गोवा जो है आपका, गोवा होगा पोर्टुगीज, मतलब वहाँ पर इन इन लोगों का क्या थी, एक बस्ती थी। ट्रावनकोर, ट्रावनकोर में आपका किसका है, डेनिश का, और मद्रास में आपका डच लोगों का था। तो ये आप सही है, ऑप्शन इसमें सही है। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन और कारण दिए गए। इसमें ये प्रश्न आप देखेंगे कि इसमें दिया गया है जवाहरलाल नेहरू ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1932 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। तो आपका बिल्कुल क्या होगा, ये गलत है, क्योंकि महात्मा गांधी ने दूसरे गोलमेज सम्मेलन का प्रतिनिधित्व किया था। और दूसरा कारण जो दिया गया है कि गांधी इरविन समझौता 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेना अंतर्निहित था, तो ये आपका सत्य है। तो कथन आपका गलत है और कारण आपका सत्य है। इस तरह से आंसर आपका विकल्प डी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित करना है आपको, इन, इन सूचियों को क्या करना है, सुमेलित करना है। तो इसमें आपके दिए गए हैं नाना साहब। नाना साहब कहाँ से संबंधित थे? नाना साहब आपके कानपुर से संबंधित थे। उसके बाद दूसरा है नवाब हामिद अली खां। नवाब हामिद अली खां दिल्ली से संबंधित थे। मौलवी अहमूद उल्लाह ये आपके लखनऊ से संबंधित थे। और मनीराम दीवान जो थे आपके, ये असम से संबंधित थे। तो ये आपका सुमेलित है, इसमें ऑप्शन आपका डी सत्य है। क्रांतिकारी और स्थल इस समय अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसके संबंध में था। अब अगला है कि निम्नलिखित विवरण पर विचार कीजिए। निम्नलिखित विवरण पर विचार कीजिए। अठारह सौ तिरपन में जन्मे पश्चिमी भारत के पारसी थे। अठारह सौ तिरपन में जन्मे पश्चिम भारत के पारसी थे। इंडियन इंस्पेक्टर तथा वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक थे। इंडियन इंस्पेक्टर और वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक थे। ये एक समाज सुधारक और सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के पक्ष में प्रमुख संघर्ष करता थे। तो बी एम मालाबारी जो आपके हैं, ये इनका पैराग्राफ जो दिया गया है इनके संबंध में सत्य होता है। बी एम मालाबारी एक समाज सुधारक थे जिन्होंने इंडियन इंस्पेक्टर तथा वॉइस ऑफ इंडिया नामक पत्रिका का संपादन किया था। वह सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के प्रबल पक्षधर थे। इनका जन्म अठारह सौ तिरपन पश्चिमी भारत के एक पारसी परिवार में हुआ था। अगला प्रश्न है, अगस्त 1925 सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो विट्ठल भाई पटेल आपके उस समय सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष थे। 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल के बड़े भाई विट्ठल भाई पटेल को थे। विट्ठल भाई पटेल 1919 के रॉलेट एक्ट सत्याग्रह तथा 1920 के सहयोग आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका उन्होंने निभाई थी। ठीक, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इनसे संबंधित। अगला है निम्नलिखित संस्थाओं पर विचार कीजिए। Banga Bhasha Prakashika Sabha, land holder society, Bengal British India society, Indian League. संस्थाओं की स्थापना वर्ष का सही कालानुक्रम, सही कालानुक्रम हर बार पूछा जाता है। तो इसका जो कालानुक्रम था, सबसे पहले बंग भाषा प्रकाशिका सभा, लैंड होल्डर सोसाइटी, तो एक, दो और तीन, चार, ये चारों जो हैं क्रम से हैं। तो इनका एक दिया गया है, सन भी दिया गया है, कब ये प्रकाशित की गई थी। तो बंग भाषा प्रकाशिका सभा 1836 में, लैंड होल्डर सोसाइटी आपकी 1838 में, बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी 1843 में और इंडियन लीग जो आपकी स्थापना की गई थी वो 1875 में थी। तो ये लैंड होल्डर सोसाइटी जो थी ज़मींदारों की हितों की रक्षक थी, जो इसकी स्थापना की गई थी। आगे है निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, इसमें आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। तो B D Savarkar the Indian war of independence, तो इन ये सही है, इनकी पुस्तक है the Indian war of independence. फिर आर सी मजूमदार की है the sepoy mutiny and revolt of अठारह सौ सत्तावन। Radha Kamal Mukherjee Awadh in revolt, S B Chaudhuri इनकी है द इंडियन म्यूटिनीज। तो इसमें जो आपका सी ऑप्शन है ये सुमेलित नहीं है, क्योंकि अवध इन रिवोल्ट पुस्तक के लेखक रुद्रांश, रुद्रांशु मुखर्जी हैं, ना कि राधा कमल मुखर्जी। अगला है आपका निम्नलिखित प्रांतों पर विचार कीजिए, उन प्रांतों को पहचानिए जहां 1937 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मंत्रिमंडल नहीं बना था। आपको उन प्रांतों को बताना जहां भारतीय राष्ट्रीय मंत्रिमंडल नहीं बना था। मध्य प्रांत, उड़ीसा, बंगाल, पंजाब। तो इसमें आप कि जो तीन और चार हैं बंगाल और पंजाब में, वहाँ पर कांग्रेस का मंत्रिमंडल नहीं बना था, बाकी हर जगह बना था, क्योंकि वहाँ पर मुस्लिम आबादी ज़्यादा होने के कारण वहाँ पर ऐसा हुआ था। भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अनुसार संपन्न चुनावों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने छह प्रांत मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत में बहुमत से मंत्रिमंडल का गठन किया था, जबकि पश्चिमोत्तर प्रांत तथा असम के अन्य कांग्रेस ने अन्य सहयोगियों के साथ मंत्रिमंडल का गठन किया गया था। तो आप देखेंगे प्रश्न का स्तर क्या है। प्रश्न बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं है, टफ भी है, क्योंकि प्रश्न का लेवल थोड़ा बढ़ा दिए हैं, फैक्चुअल हैं। अगर आपको पता रहेगा तभी आप कर पाएंगे, कम से कम दो तीन तो पता ही रहना चाहिए कि हाँ कौन कैसे है।
अगला है भारत का भूगोल। भारत के भूगोल से संबंधित प्रश्न है। भारतीय वन सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में भौगोलिक क्षेत्र का सर्वाधिक प्रतिशत पर वन है? तो अगर सर्वाधिक प्रतिशत पर वन देखेंगे तो आज भी अगर वर्तमान में देखेंगे तब भी मिजोरम उसमें नंबर एक पर है, लेकिन मिजोरम में इस समय कुछ वन काटे गए हैं, वनों की संख्या घटी है, लेकिन प्रतिशत के हिसाब से सबसे ज़्यादा वन वहीं पर पाए जाते हैं। तो 2015 की रिपोर्ट है, 2015 की रिपोर्ट बताया गया है, तो 2015 की रिपोर्ट से हमको कोई मतलब नहीं है क्योंकि डाटा नया आ गया है। अब है अपनी पुस्तक इंट्रोड्यूसिंग कल्चरल ज्योग्राफी में जे स्पेंसर एवं डब्ल्यू एम थॉमस ने विश्व को कितने सांस्कृतिक विश्व में विभाजित किया है? तो 11 में विभाजित किया गया है। ठीक, अगला है पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी किए गए Indian state of forest report 2015 के अनुसार भारत के पूरे भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्र वनों और पेड़ों से आच्छादित था? तो उस समय चौदह चौबीस पॉइंट वन सिक्स था, twenty four point one six, लेकिन इस समय कितना है? Twenty four point five six. तो वर्तमान में twenty four point five six percent है और उस समय इतना था। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? धान। धान इसकी फसल और प्रजाति दिया गया है क्योंकि कृषि से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो दे देते हैं। तो इसमें आपका गेहूं जो है शुष्क सम्राट इस सुमेलित नहीं है, बाकी धान की प्रजाति गोविंद है, अरहर की पारस है, मटर की प्रकाश है। तो इसको आप लोग अगर आपके पास बुक है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो इसको आप लोग लिख भी सकते हैं क्योंकि कृषि से संबंधित है। तो गोविंद और शुष्क सम्राट धान की एक प्रजाति है, जबकि पारस अरहर की, अतः प्रश्नगत विकल्प में बी जो है वो सुमेलित नहीं है। ठीक, आगे देखते हैं तो सम्राट जो है आपकी किसकी है? शुष्क सम्राट धान की प्रजाति है। निम्नलिखित में से किसे, किस जिले में मार मृदा पाई जाती है? किस जिले में मार मृदा पाई जाती है? तो आपकी मार मृदा जो है वो झांसी वाले क्षेत्र में यानी बुंदेलखंड में क्षेत्र में पाई जाती है। तो बुंदेलखंड क्षेत्र में आपका कौन पड़ता है? झांसी वाला इलाका ही पड़ता है। तो मार मृदा बुंदेलखंड, झांसी, ललितपुर मृदा आदि जिलों में पाई जाती है। काली मिट्टी, काली मिट्टी के दो प्रकार होते हैं, एक होती है कावड़ मृदा, एक मार मृदा। मार मृदा गेहूँ व कपास के लिए उपयुक्त होती है। तो एक मृदा किसकी, किस मृदा के प्रकार हैं? काली मृदा के। आप देखेंगे अगर आप पढ़ते हैं, कोई भी बुक पढ़ते हैं तो वहाँ पर कांवड़ मृदा और मार मृदा का उल्लेख नहीं किया गया है। कपास की जो काली मिट्टी है उसका तो पाई जाती है, उत्तर प्रदेश के थोड़े इलाके में पाई जाती है, लेकिन वहाँ पर कहीं नहीं कहा गया कांवड़ मृदा और मार मृदा क्या है। तो आप अगर प्रश्न हल करते हैं तो उससे ये भी पता चलता है कि कांवड़ और मार मृदा क्या हैं। तो ये कपास काली मिट्टी के दो प्रकार हैं। अगला प्रश्न है, भारत में फसलों की बुआई के अंतर्गत शुद्ध क्षेत्रफल है लगभग, शुद्ध क्षेत्रफल कितना है? चौदह करोड़ हेक्टेयर है लगभग।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कण का व्यास 0.002 मिलीमीटर से कम होता है? मृत्तिका। मृत्तिका आप क्ले, जिसको हम क्ले कहते हैं या मृत्तिका, वही होता है, सबसे कम होता है। तो इसमें दिया गया आपका कि सबका जो कण होते हैं महीन कण, मृत्तिका का दिया गया zero point zero zero two millimetre से कम। उसके बाद गात का दिया गया है कितना है व्यास 0.002 मिलीमीटर से 0.6 मिलीमीटर के मध्य, महीन बालू का 0.06 मिलीमीटर से 2.0 मिलीमीटर के मध्य इनका होता है। अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथन पर विचार करना है। भारत में वन क्षेत्र का ह्रास भारत के जनसांख्यिकीय संक्रमण से प्रत्यक्षता संबंधित हो रहा है। तो प्रत्यक्ष संबंधित होने का मतलब है कि जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ रही है आपका वन क्षेत्र ह्रास हो रहा है। कारण इसका दिया गया वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्रायः नकारात्मक संबंध होता है। तो प्रायः ऐसा देखा भी गया है, इसलिए इसमें कथन और कारण दोनों सही है और कारण जो है आरेख की व्याख्या करता है। क्योंकि आप देखेंगे कि जब जैसे ही जनसंख्या कहीं की बढ़ेगी, जनसंख्या बढ़ेगी तो वहाँ पर जो वन होंगे उनकी अपनी आवश्यकता, लकड़ी की आवश्यकता हो या आपको घर बनाना हुआ, कुछ हुआ तो विस्तार होगा। विस्तार होने से क्या होगा, वनों का ह्रास होगा। तो यही चीज़ इसमें बता रहा है। तो इसलिए वन क्षेत्र एवं जनसंख्या वृद्धि में प्राय नकारात्मक संबंध आपका पाया जाता है, ये कह रहा है, इसलिए दोनों सत्य हैं और कारण जो है कथन की व्याख्या करता है। राष्ट्रीय वन नीति उन्नीस सौ बावन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा वन संवर्ग नहीं है? कौन सा वन संवर्ग नहीं है? तो राष्ट्रीय उद्यान जो है वन संवर्ग के अंतर्गत नहीं आता है। इसमें दिया गया है कि उन्नीस सौ बावन की राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार वनों को चार रूपों में वर्गीकृत किया गया है: संरक्षित वन, राष्ट्रीय वन, ग्राम वन एवं वृक्ष भूमि। तो कौन कौन संरक्षित किया गया? संरक्षित वन इसमें आपका दिया गया है। उसके बाद देखेंगे कि राष्ट्रीय वन, राष्ट्रीय वन तो राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक, ग्राम वन एवं वृक्ष भूमि, तो ये सब हैं, बाकी आपका ये राष्ट्रीय उद्यान नहीं सम्मिलित किया गया है। अगला है, कोयला मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार एक चार दो हज़ार चौदह को निम्नलिखित राज्यों में प्रमाणित कोयले का भंडार की दृष्टि से अवरोही क्रम में आपको बताना है। जो भंडार है, भंडार अवरोही क्रम मतलब कि सबसे ज़्यादा से कम की तरफ आपको बढ़ना है। तो झारखंड में सबसे ज़्यादा, फिर उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ये आपका क्रम है, इसलिए सही है। तो 2014 का डाटा है, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्राकृतिक साधन वह होते हैं जो किसी क्षेत्र में स्थित हैं तथा भविष्य में भी प्रयोग में लाए जा सकते हैं। दूसरा इसमें कह रहा है कारण जो है किसी भी वास्तविक प्राकृतिक संसाधन का विकास प्रौद्योगिकी एवं उत्पादन लागत पर निर्भर करता है, तो ये भी आपका सही है। तो इसमें आप देखेंगे कि आपका उत्तर जो है बी, उत्तर बी आपका सही है, क्योंकि दोनों सही हैं लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं।
क्योंकि कुछ सुमेलित भी होना चाहिए कि व्याख्या करने के नहीं तो ऐसे व्याख्या थोड़ी कर, करता है। आप अच्छे से समझेंगे तब उन चीज़ों को कर पाएंगे। ऊर्जा उत्पादन के निम्नलिखित साधनों पर विचार कीजिए। ऊर्जा उत्पादन के निम्नलिखित साधनों पर विचार कीजिए। इसमें दिया गया है कि जल, नाभिकीय प्रकृति, प्राकृतिक गैस, डीजल। तो इसमें कह रहा है कि इन्हें भारत में ऊर्जा उत्पादन की कुल प्रतिस्थापित क्षमता में उनके प्रतिशत के आधार पर अवरोही क्रम में रखना है। तो आप देखेंगे जो इसमें दिया गया है सबसे ज़्यादा जल, जल क्या है, जल पहले नंबर पर, फिर प्राकृतिक गैस, फिर नाभिकीय, फिर डीजल। तो इसमें आपका सी विकल्प सही है, एक दो तीन चार अवरोही क्रम में रखना है आपको। तो जल से ज़्यादा, फिर प्राकृतिक गैस, नाभिकीय, डीजल, क्योंकि इसमें आपका कोयला वाला दिया नहीं गया है। कोयला वाला दिया गया रहता सबसे ज़्यादा उसका परसेंटेज रहता है, ठीक, कोयले से सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। तो इसमें दिया गया भारत में ऊर्जा उत्पादन का कुल प्रतिस्थापित क्षमता के अनुसार आरोही क्रम में जल से तेईस दशमलव जीरो दो परसेंट, प्राकृतिक गैस से तेरह दशमलव तीन आठ परसेंट, नाभिकीय से इतना और डीजल से इतना होता है, इसलिए विकल्प सी सही है। निम्नलिखित में से कौन जैविक संसाधन नहीं है? जैविक संसाधन आपका कौन सा नहीं है? कोयला, मछली, पेट्रोलियम में जल जैविक संसाधन है, जबकि जल आपका भौतिक संसाधन होता है। तो शुद्ध जल जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आता है। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड और सौरमंडल से स्ट्रेट स्ट्रेटेलाइट होता है। स्ट्रेटेलाइट क्या होता है? अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत। तो स्ट्रेटेलाइट मूलतः अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत होता है, जो संचार सिग्नलों को प्रसारित करने हेतु एक अस्थायी प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म के रूप में काम करता है। अगला प्रश्न है, नीली नील या ब्लू नाइल नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? तो आप पढ़ेंगे तो इसमें ताना झील से निकलती है। तो इसमें आपकी जो नील नदी निकलती है, नीली नील, इसमें नीली और दो नदियाँ होती हैं, नीली और सफ़ेद। तो नीली नदी जो निकलती है वो आपकी ताना झील से निकलती है। तो इसमें व्याख्या इसकी देख लेते हैं कि नीली नील नदी अफ्रीका देश की इथोपिया में अवस्थित ताना झील से निकलती है। नीली नील नदी इथोपिया की सबसे लंबी नदी है। आगे चलकर खार्तूम सूडान में सफ़ेद नील से मिलकर नील नदी के रूप में आगे बढ़ती है। तो नीली नील और सफ़ेद नील दो नील मिलती हैं तब नील नदी कहलाती है। नील नदी अफ्रीका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। मिस्र को नील नदी का वरदान भी कहा जाता है। आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, क्योंकि उसके आसपास के क्षेत्र क्या होते हैं, उपजाऊ होते हैं। इसमें दिया गया निम्नलिखित सागरों को पश्चिम से पूरब के सही क्रम में रखिए। तो पश्चिम, आपको पश्चिम से पूरब के क्रम में इस तरह से बढ़ना है। तो आप देखेंगे अगर इस तरह से आप विश्व के मैप में किए रहेंगे तभी आप इन प्रश्नों को कर पाएंगे। तो भूमध्य सागर आपका पश्चिम में सबसे है, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे काला सागर, फिर कैस्पियन सागर, फिर अरल सागर। तो आप देखते जब चलेंगे, आप अरब वाले क्षेत्र में जब जाएंगे, उधर मिस्र वाले क्षेत्र में, वहीं से आपको दिखाई देगा भूमध्य सागर, अरल, काला सागर, कैस्पियन, अरल सागर। तो ये आपका एक क्रम है। तो इसमें दिया गया है क्या क्या, भूमध्य सागर यूरोप एवं अफ्रीका के मध्य अवस्थित है। कहाँ पे? यूरोप एवं अफ्रीका के मध्य अवस्थित है, वही मिस्र वाले क्षेत्र में जो मैंने बताया था। काला सागर यूरोप एवं पश्चिम एशिया के मध्य स्थित है। कैस्पियन सागर ईरान एवं रूस के मध्य अवस्थित है। अरब सागर रूस में अवस्थित है। तो इसलिए आपका पश्चिम से पूरब ये सही है। फिर आगे है कि आपको दी गई सूची नदियाँ और प्रवाहित होने वाली, मतलब प्रवाहित होती हैं, इनको आपको बताना है। तो इसमें दिया गया लीना, लीना जो है आपकी कहाँ पे है? लीना नदी देखेंगे तो आपकी आर्कटिक सागर में गिरती है। उसके बाद आपकी आमूर, आमूर नदी आपकी प्रशांत महासागर में। टिग्रिस नदी आपकी कहाँ पे गिरती है? टिग्रिस नदी आपकी फारस की खाड़ी में गिरती है। माही नदी आपको पता होगा अरब सागर में, ये भारत की नदी है। माही भारत की नदी है, इसलिए अरब सागर में गिरती है। उसके बाद है आपका करीबा बांध निर्मित है। करीबा बांध कई बार पूछा गया। करीबा बांध जो आपका जाम्बेजी नदी पर स्थित है। करीदा, करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर स्थित है। करीबा बांध जाम्बेजी नदी पर अवस्थित है। यहीं पर करीबा झील भी है। अफ्रीका महाद्वीप के प्रमुख बांध इस प्रकार हैं। आसवान बांध, आसवान बांध जो आप कई बार पूछा गया नील नदी पर अवस्थित है। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे ऊंचा बांध है। कैंजी बांध कहाँ है? कैंजी बांध नाइजर नदी पर है। सेनार बांध नीली नील नदी पर स्थित है और जाम्बेजी नदी पर जिम्बाब्वे के बीच में स्थित सीमा बनाती है। जाम्बेजी नदी जो है जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच में सीमा आपके बनाती है। अगला है कि सुमेलित करना है, कौन सा सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? पोत निर्माण केंद्र राज्य, तो इसमें आपका कैमडेन फ्लोरिडा में सुमेलित नहीं है। बाकी ह्यूस्टन जो है Texas, Spruce Point Maryland, New Orleans Louisiana में अवस्थित है। तो इसमें आप देख लीजिए ह्यूस्टन संयुक्त राज्य अमेरिका के टेक्सास प्रांत में ये सब दिया गया है। न्यू जर्सी में स्थित है, न्यू ऑरलियंस लुइजियाना प्रांत में स्थित है, जबकि कैमडेन न्यू जर्सी में अवस्थित है। कैमडेन कहाँ स्थित है? न्यू जर्सी में स्थित है, फ्लोरिडा में नहीं अवस्थित है। अगला है जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप में एक दीर्घ कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को कहते हैं। जब जनसंख्या वृद्धि होती है तो एक दीर्घ कालावधि में क्या होता है? परिवर्तन कम होता है, तो उस अवस्था को जनांकीय संक्रमण की अवस्था कहते हैं। इसमें देख लेते हैं व्याख्या। जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप को एक दीर्घ कालावधि में घटित क्रमिक परिवर्तन को जनांकीय संक्रमण कहा जाता है। इसमें जन्म दर तथा मृत्यु दर के माध्यम से जनसंख्या में परिवर्तन की व्याख्या की जाती है। इसके चार चरण हैं। प्रथम चरण में उच्च जन्म दर एवं उच्च मृत्यु दर के कारण जनसंख्या में स्थिरता होती है। द्वितीय चरण में उच्च जन्म दर एवं मृत्यु दर में गिरावट के कारण जनसंख्या में तीव्र वृद्धि होती है। और तृतीय चरण जो दिया गया है, तृतीय चरण में क्या होगा? जन्म दर एवं मृत्यु दर दोनों में गिरावट के कारण स्थिरता की ओर गमन रहेगा। और चतुर्थ चरण क्या है? जनसंख्या स्थित होती है तथा जनसंख्या की औसत आयु ज़्यादा होती है, जैसे आपका जापान वापान में है। अगला है यूपी 2011 में भारत की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी थी? तो उस समय साक्षरता दर आपकी 2011 के अनुसार सड़सठ दशमलव सिक्स एट परसेंट थी। अगला है आपका 2011 की जनगणना के आधार पर उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित आंकड़ों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या का प्रतिशत अट्ठारह दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति वर्ग किलोमीटर जो घनत्व है वो कितना है? आठ सौ उनतीस। उत्तर प्रदेश दो हज़ार एक से ग्यारह में जो दशकीय वृद्धि दर है जनसंख्या की प्रतिशत वृद्धि बीस दशमलव दो तीन और महिला साक्षरता सत्तावन दशमलव एक आठ परसेंट। तो सब सही है, केवल एक सुमेलित नहीं है कि देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या प्रतिशत इतना है, इतना प्रतिशत नहीं है। आप देखेंगे सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत टोटल है। आगे है निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो इसमें उत्तर प्रदेश की आपके सर्वाधिक है। अगला है भारत की जनगणना हर दस वर्ष पर की जाती है। दस वर्ष की अवधि के दौरान भारत की जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रही है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सही है किंतु आर गलत है, क्योंकि जनसंख्या हर दस वर्ष पर आपकी की जाती है, केवल अब की बार गैपिंग हो रही है कोरोना की वजह से, नहीं तो हर बार ऐसे की जाती है। लेकिन इस दौरान जनसंख्या अधिकांशतः अपरिवर्तित रहती है, बिल्कुल नहीं रहती, हर बार आगे बढ़ती है, वृद्धि होती है उसमें। ठीक। अगला है वो जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें जनसंख्या घनत्व तो सबसे कम है? तो सबसे जनसंख्या 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो इसमें दिए गए प्रश्न में आपका सबसे कम किसमें जनसंख्या घनत्व है? उत्तर प्रदेश में। इसमें देख लीजिए जनसंख्या घनत्व कितना था, बिहार का ग्यारह सौ छः था, पश्चिम बंगाल का दस सौ अट्ठाईस, केरल का आठ सौ साठ और उत्तर प्रदेश का आठ सौ उनतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। आगे 2011 भारत की जनगणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदर्श वाक्य उपयोग किया गया था? तो our census our future यही किया गया था, हमारी जनसंख्या हमारा भविष्य। 2011 की जनगणना में भारत की पंद्रहवीं जनगणना है। 2011 की जनगणना जब शुरू से हो रही है, जो अट्ठारह सौ इक्यासी से आपकी वो पंद्रहवीं जनगणना है, जबकि स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना है? सातवीं जनगणना है। इसको जरूर याद रखिएगा। निम्नलिखित राज्यों को 2011 की जनगणना के अनुसार उनके नगरीकरण के अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। नगरीकरण मतलब किसमें सबसे ज़्यादा है, फिर उसके बाद कम है, उसके अनुसार आपको व्यवस्थित करना है। तो इसमें आपका सबसे पहले नगरीकरण जो सबसे ज़्यादा है वो गोवा में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद आपका तमिलनाडु में है। अगर गोवा ना होता तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद केरल, फिर मिजोरम। तो इस अनुसार आपका ऑप्शन सी सही है।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारत में सन 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई है। 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई है। अगला इसमें कारण दिया गया, भारत में मोबाइल संप्रेषण के क्षेत्र में क्रांति हुई है। तो दोनों तो हैं, लेकिन ये दोनों डिफरेंट हैं एक दूसरे से, इसलिए बी सही होगा, ए तथा आर दोनों सही हैं, लेकिन एक दूसरे की व्याख्या नहीं करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना के अनुसार 10 लाख ही प्लस के नगरीय समूह नहीं हैं? तो उड़ीसा में 10 लाख ही समूह नहीं हैं। ठीक, आगे है, भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित में से किसमें दर्शित है? क्या कह रहा है प्रश्न, फिर एक बार समझने की कोशिश कीजिए। 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या निम्नलिखित नगरीय में से किसमें दर्शित नहीं है? तो आपका मुंबई एवं दिल्ली में दर्शित हुई है, सबसे ज़्यादा मुंबई और दिल्ली में जनसंख्या है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? विश्व की जनसंख्या कितना प्रतिशत भारत की जनसंख्या है? तो सत्रह दशमलव तीन एक प्रतिशत है। आप देखेंगे जनगणना से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे इस प्रश्न पत्र में। अगला है भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था। तो इसमें दिया गया पहला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता? तो आप देखेंगे आंतरिक अशांति के आधार पर अब आपात उद्घोषणा नहीं की जा सकती है, बाकी युद्ध, सशस्त्र विद्रोह, बाह्य आक्रमण के आधार पर घोषणा की जाती है आपात की, लेकिन आंतरिक अशांति को चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के माध्यम से इसको क्या किया गया है, हटा दिया गया है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संघ मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगा। किसके प्रति? लोकसभा के प्रति। ठीक है, संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर धारण करते हैं। तो मंत्री जो होते हैं प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत नहीं पद धारण करते हैं, किसके प्रसाद पर्यंत धारण करते हैं? वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर धारण करते हैं। तो इसमें आपका केवल एक विकल्प पहला वाला सही है। अगला प्रश्न है, सूची को सुमेलित करना है। मैंने अभी सूची के बारे में आपको बताया था। तो सातवीं अनुसूची, सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? फिर उसके बाद इसको सुमेलित, हाँ कूट दिया गया है, इसमें सुमेलित करना है आपको कि किस तरह से होगा। तो सातवीं सूची जो दिया गया है उसमें दिया गया है आपके सूचियों के बारे में। सातवीं अनुसूची में सूचियों के बारे में, मतलब विधायी शक्तियों का वितरण, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची के बारे में दिया गया है, तो इसमें सुमेलित होगा। आठवीं अनुसूची में भाषाएं, जो बाईस भाषाएं इस समय है। नौवीं अनुसूची में कुछ अधिनियमों का विधिमान्यकरण किया गया। दसवीं अनुसूची में दल परिवर्तन के आधार के संबंध में दिया गया। इस तरह से आपका विकल्प जो होगा वो इसमें सी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के अंतर्गत सही सुमेलित नहीं है? पंचायत का उल्लेख आप देखेंगे किसमें किया गया है, वो भाग नौ में किया गया है। नगर पालिका का भाग नौ का में, सहकारी समिति का नौ का में, अधिकरण का दस में नहीं किया गया। अधिकरण का उल्लेख आप देखेंगे तो वो आपके सत्तान सत्तानवे संवैधानिक संशोधन के माध्यम से किया गया था। किसको किया गया था? वो नौखा जोड़ा गया, सहकारी समितियों के संबंध में प्रावधान किया गया है। ठीक, आगे है भारतीय संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को निम्नलिखित संविधान संशोधनों में किसके द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया है? जो आपके संविधान के प्राधिकृत हिंदी पाठ को निम्नलिखित संविधान संशोधनों में किसके द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया है? अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी के माध्यम से। अगला है सूची एक और दो को सुमेलित करना है। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन जो है आपको सुमेलित इसमें करना है। तो इसमें जब आप पढ़ेंगे तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो संबंधित है वो उसकी योजना कब हुई थी? उन्नीस सौ निन्यानवे में। कब? उन्नीस सौ निन्यानवे में। स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना जो है आपकी वो उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी, शुरू की गई थी। जवाहर रोजगार योजना की जो शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ नवासी में की गई थी और राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की जो शुरुआत की गई थी वो दो हज़ार पाँच में की गई थी। अगर इस अनुसार हम विकल्प को देखेंगे तो हमारा विकल्प सी जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय पंचवर्षीय योजना में सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को मान्यता दी गई थी? तो मानव विकास को जो मान्यता दी गई थी आपको पंचवर्षीय योजना में बता देंगे डिटेल में एक वीडियो में के माध्यम से, उसमें आठवीं पंचवर्षीय योजना में दी गई थी। तो आपका विकल्प बी इसमें सही होगा। तो इसमें दिया गया है कि आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे सत्तानवे के दौरान सभी विकासात्मक प्रयासों के सार के रूप में मानव विकास को इसने प्राथमिकता प्रदान की थी, जबकि पांचवीं पंचवर्षीय योजना गरीबी उन्मूलन से संबंधित थी, छठी पंचवर्षीय योजना गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन से संबंधित थी और सातवीं पंचवर्षीय योजना भोजन, काम और उत्पादकता को इसमें प्राथमिकता दी गई थी। अगला प्रश्न है आपका 62 नंबर, इसमें कहा गया कि जीएसटी परिषद की अध्यक्षता संघीय वित्त मंत्री करते हैं और केंद्र के राजस्व एवं वित्त के प्रभारी राज्य मंत्री इसके एक सदस्य होते हैं। तो इसमें आपका ए सही है। जीएसटी परिषद की कर की दर से छूट जाने वाली वस्तुओं के बारे में निर्णय करेगी और नई कर नीति के देहली देहली निर्धारण भी करेगी, मतलब उसका निर्धारण भी करेगी। तो इसमें आपका दोनों एक और दो दोनों ही विकल्प सही है। राज्य सरकार के पास वैट उगाही का विकल्प होगा यदि वे ऐसा चाहें तो, ऐसा कुछ नहीं है। एक और दो इसमें आपका सही है, विकल्प डी आपका इसमें सही है।
अगला प्रश्न है 2015-16 में भारत का कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक था? तो 15 और 16 के दौरान आपका उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा गेहूं का उत्पादक था। अगला है किसान क्रेडिट कार्ड योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो किसान क्रेडिट कार्ड योजना 2001 में शुरू की गई थी, ठीक है। यह योजना किसानों को उनकी खेती की आवश्यकताओं के लिए पर्याप्त समयानुकूल साख समर्थन प्रदान करती है। तो इसमें आप देखेंगे तो केवल दो सही है। इस योजना की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठानबे में की गई थी, ना कि 2001 में। तो आपका विकल्प इसमें कौन सा सही है? विकल्प आपका बी सही है, मतलब केवल दो सही है और एक नहीं। इसकी शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठानबे को, किसान क्रेडिट कार्ड योजना की। अगला है नाबार्ड संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नाबार्ड एक बैंक है, उसके संबंध में आपको विचार करना है। नाबार्ड संसद अधिनियम 1982 के द्वारा स्थापित हुआ। यह केवल कृषि के लिए साख सुविधा प्रदान करता है। तो इसमें जो आपका देखेंगे केवल नाबार्ड इसके द्वारा ये सही है। नाबार्ड संसद अधिनियम उन्नीस सौ बयासी के द्वारा स्थापित हुआ था, उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक द्वारा कृषि के साख के अतिरिक्त अन्य संस्थागत विकास, गैर कृषि क्षेत्र के लिए वित्तीय समावेशन आदि को प्रोत्साहित भी किया जाता है। इसलिए आपका दूसरा जो है वो गलत है, केवल इसमें आपका विकल्प ए सही है। तो नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? 12 जुलाई 1982 को। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विकास अधिनियम पारित हुआ, कब पारित हुआ था? 2006 में पारित किया गया था। 2006 में पारित किया गया था, 2 अक्टूबर 2006 को। लघु निर्माण उद्योग में प्लांट एवं मशीनरी में विनियोग की मात्रा होनी चाहिए। इसमें कह रहा है कि कितनी मात्रा होनी चाहिए, तो 25 लाख रुपए से ऊपर परंतु 5 करोड़ रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए लघु निर्माणी उद्योग में। ठीक, आगे आपका है उपभोक्ता सहकारी भंडारण स्थापित किए जाते हैं। उपभोक्ता सहकारी भंडारण स्थापित किए जाते हैं, सदस्यों द्वारा स्थापित किए जाते हैं। अगला प्रश्न है आपका सूची एक और दो को सुमेलित करना है। तो इसमें आप देखेंगे capital gain tax, capital gain tax किससे संबंधित है? संपत्ति विक्रय से। जो आपका कैपिटल गेन टैक्स है वो संपत्ति विक्रय से संबंधित है। सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी ये फैक्ट्री निर्मित वस्तुओं से संबंधित है। अगला है कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी आपका किससे संबंधित है? आयात से संबंधित है। कॉरपोरेट टैक्स आपका आय से संबंधित है। इन इस अनुसार अगर आप देखेंगे तो विकल्प आपका ए सही होगा इसमें।
अगला प्रश्न आपका है, भारत का विदेशी व्यापार एवं आर्थिक संगठन सेबी अधिनियम कब पारित हुआ था? सेबी अधिनियम आपका उन्नीस सौ बानबे में पारित हुआ था, 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानबे को पारित हुआ था। इसका कार्य क्या है? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड भारत में प्रतिभूति और वित्त का नियामक बोर्ड है। सेबी का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है, जिसके चार क्षेत्रीय कार्यालय है, नई दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और अहमदाबाद में। इसे उन्नीस सौ बानबे के द्वारा संवैधानिक दर्जा भी प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न आपका विज्ञान से संबंधित है। तो विज्ञान से संबंधित है, पूछा गया है कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग है? तो जर्मेनियम जो है ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। ट्रांजिस्टर में अर्धचालक के रूप में जर्मेनियम तथा सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार जर्मेनियम ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। उल्लेखनीय है कि अर्धचालकों की चालकता सामान्य ताप पर चालक विद्युत रोधी प्रदायों के मध्य होती है। अगला आपका है प्रश्न है 72 नंबर, इसमें कथन और कारण दिया गया है। हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। जो हल्के रंगीन कपड़े होते हैं उनको गर्मी में क्या किया जाता है? वरीयता ज़्यादा दी जाती है, क्योंकि वो ऊष्मा के अवशोषक कम होते हैं। और दूसरा है हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। तो इसमें आपका कथन क्या है? कथन भी सही है, कारण उसकी व्याख्या कर रहा है, इसलिए विकल्प आपका ए सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखेंगे संधारित्र थर्मामीटर से सुमेलित है, बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर दृष्टकारी संबंधित है, जंक्शन डायोड आवर्धक से संबंधित है, थर्मोरेसिस्टर इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर से नहीं संबंधित है, इसलिए ये गलत है। थर्मो, थर्मोरेसिस्टर एक इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है? थर्मामीटर होता है, जो तापमान के परिवर्तन के साथ प्रतिरोध में बदलता है। इस प्रकार प्रश्नगत विकल्प ए सही सुमेलित है। मतलब इसमें पूछ रहा है कौन सा सही सुमेलित है, तो थर्मोरेसिस्टर इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर से संबंधित है, ये सब आपके क्या हैं? गलत हैं। अगला है रसायन विज्ञान से संबंधित है। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? किसका प्रयोग आपके विस्फोटन, विस्फोट, विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? ग्लिसरॉल का प्रयोग विस्फोटक के रूप में किया जाता है। अगला है निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? दिया सलाई के निर्माण में लाल फास्फोरस का उपयोग किया जाता है। ठीक, तो इसमें देख लेते हैं लाल फास्फोरस और फास्फोरस ट्राइसल्फाइड का उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है। इसके अतिरिक्त माचिस के निर्माण में red lead, potassium chlorate, antimony sulphide और गोंद के मिश्रण का प्रयुक्त किया जाता है, प्रयोग किया जाता है भी।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप में सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित कौन सा नहीं है? घटपर्णी परजीवी आवृत बीजी। ईस्ट जो है किण्वन में प्रयोग किया जाता है, कैसीन दुग्ध प्रोटीन, एलोवेरा आवृत बीजी होता है। लेकिन घटपर्णी क्या होता है? घटपर्णी जो है जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है वहाँ पर कीटाणुओं को, जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनको खाता है, जिससे नाइट्रोजन की आपूर्ति हो पाए, तो इसलिए प्रयोग किया जाता है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कास कुडा अमरबेल परजीवी आवृत बीजी का एक उदाहरण है। ठीक, तो ये आपका जो है उदाहरण है, किसका? आवृत बीजी का एक उदाहरण है। यह पोषी पौधों की पत्तियों से अपना पोषण प्राप्त करता है, पत्तियों से नहीं प्राप्त करता है। ये तने से भोज्य पदार्थ व खनिज लवण को प्राप्त करता है, ना कि पत्तियों से। ठीक, तो आप देखेंगे अमरबेल जो होता है वो तनों पे उगता है, जो वृक्ष होते हैं उनके तने पे उगता है, पत्तों पे नहीं उगता है। ठीक, तो इसलिए आपका कौन सा सही होगा? ए सही है और आर गलत है, तो इसमें आपका विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, करनाल बंट रोग। करनाल बंट रोग किसमें संबंधित है? गेहूं की फसल में रखता है। ठीक है, एक कुष्ठ रोग की तरह कुष्ठ रोग भी कहा जाता है गेहूं का। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप में सुमेलित नहीं है? इसमें पूछ रहा है कौन सही रूप में सुमेलित नहीं है, तो नत्रजन वृद्धि एवं विकास के लिए किया जाता है। ठीक है, नत्रजन वृद्धि एवं विकास के लिए किया जाता है। उसके बाद फास्फोरस जड़ के विकास के लिए किया जाता है। पोटेशियम स्टेमेटा के स्टेमेटा के खुलने एवं बंद होने का नियंत्रण करता है। बोरान में रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है। तो इसमें दिया गया है, इसमें कोई भी सही उल्लिखित नहीं किया गया। प्रश्न में उल्लिखित पादप पोषक तत्व और उनके कार्य चारों विकल्प में सही सुमेलित दिए गए हैं, अर्थात जो भी दिया गया वो सही सुमेलित है, कोई गलत इसमें नहीं है। अगला है स्वप्रतिरक्षित रोग संधिवात। इसमें क्या कह रहा है कि कौन सा अनुवांशिक रोग क्षय रोग जो टीबी होता है वो आनुवांशिक रोग की श्रेणी में दिया गया है, सही होता है। तो इसमें व्याख्या दी गई, तपेदिक अथवा क्षय रोग जीवाणु जनित संक्रामक रोग होता है, ना कि आनुवांशिक रोग होता है। तो जो टीबी है आपका जीवाणु जनित रोग होता है। इसमें आप ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे जो टीबी होता है जीवाणु आनुवांशिक रोग नहीं होता है। इस प्रकार विकल्प भी सुमेलित नहीं है। उल्लेखनीय है कि अनुवांशिक रोग उसे कहा जाता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होता है। ठीक, अगला प्रश्न है, सांप के जहरीले विषदंत होते हैं, रूपांतरित होते रहते हैं जंभिका दंत के रूप में। तो सांप के जहरीले विषदंत होते हैं रूपांतरित रूप में जंभिका दंत। सांप के जहरीले विषदंत जंभिका दंत के रूपांतरित रूप होते हैं, इसके जो कि ऊपरी जबड़े में स्थित विष ग्रंथियों से संबंधित होते हैं।
मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मच्छरों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इसमें दिया गया है केवल नर के रक्त चूसते हैं, केवल मादा रक्त चूसती है, केवल नर रक्त चूसता है, जो मच्छर में नर होते हैं वो चूसते हैं कि मादा रक्त चूसती है, कि मादा पौधे का रस चूसती है, मादा की अपेक्षा नर के डैने बड़े होते हैं, नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं। तो इसमें आप देखेंगे तो जो दूसरा विकल्प है केवल मादा ही रक्त चूसती हैं और पांचवा जो है नर की अपेक्षा मादा के डैने बड़े होते हैं। तो इसमें आपका विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न है आपका सुमेलित करना है, सूची एक और दो को सूची को सुमेलित करना है। तो इसमें दिया गया हड्डियों में उपस्थित, तो हड्डियों में क्या उपस्थित होता है? हड्डियों में आपका कैल्शियम फास्फेट उपस्थित होता है। क्या? कैल्शियम फास्फेट, तो आपका ये चार नंबर में आएगा। फिर सिरका में उपस्थित अम्ल कौन सा है? एस्टिक एसिड है, ये तीसरे में आएगा। दूध का खट्टा होना लैक्टिक एसिड, ठीक। उसके बाद फलों का पकना एथिलीन के कारण, तो ये आपका सही है। इस तरह अगर विकल्प को देखेंगे तो विकल्प होगा डी, इसमें विकल्प आपका डी सही है। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो विटामिन ए से क्या होता है? रतौंधी रोग होता है। विटामिन बी थ्री से पेलाग्रा रोग होता है। विटामिन डी से क्या होता है? विटामिन डी से आपका सूखा रोग होता है, वर्णांधता नहीं होती, सूखा रोग होता है। तो ये आपका सही सुमेलित नहीं है। फोलिक एसिड से रक्त अल्पता की होती है, मतलब रक्त की कमी होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, सितंबर 2016 में निम्नलिखित में से किस देश को मलेरिया मुक्त देश के रूप में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने घोषित किया, द्वारा घोषित किया गया था? तो श्रीलंका को घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? कौन सा बर्ड फ्लू का कारक है? तो बर्ड फ्लू का कारक जो है एच फाइव एन वन है। अगला प्रश्न आपका है कंप्यूटर से संबंधित है। अगस्त 2016 में चीन ने मीसियस उपनाम से एक प्रणाली विकसित की जो एक क्वांटम उपग्रह संचार प्रणाली है। विकल्प बी आपका इसमें सही है। नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वह भारी नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर काम, काम करते हैं। साधारणतः उनकी टोक मार्क डिजाइन होती है। वह बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं। ये नाभिकीय संलयन के रिएक्टरों के संबंध में आपसे पूछा गया है, तो इसमें आपका कौन-कौन सही है? साधारणतः उनकी टोकमार्क डिजाइन होती है, वह बहुत अधिक तापक्रम पर काम करते हैं। नाभिकीय संलयन जो होता है वो नाभिकों के विखंडन पर काम नहीं करता, वो संलयन पर कर कार्य करता है। तो आपका इसमें विकल्प में जो दो और तीन केवल सी, सी वाला विकल्प आपका सही है।
अगला है सोलर इम्पल्स टू विमान ने जुलाई 2016 में अपनी विश्व भ्रमण यात्रा निम्नलिखित में से किस स्थान पे पूर्ण की थी? तो अबू धाबी में पूर्ण की थी। विकल्प डी आपका सही है। इन सब प्रश्नों से कोई मतलब नहीं, क्योंकि अब इस तरह के प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, एक करंट उस समय था। निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों को सर्वप्रथम सर्वप्रथम से सबसे बाद के कालक्रम अनुसार इनको आपको बताना है कि कालक्रम अनुसार आपको इनको लगाना है। तो सबसे पहले देखते हैं जिम कार्बेट। जिम कार्बेट कब हुआ था? जिम कार्बेट आपका 1936 में। उसके बाद आप देखेंगे जिम कार्बेट के बाद किसका कौन सा है? जिम कार्बेट के बाद आपका है कान्हा 1955 में। कान्हा कब है? 1955 में। उसके बाद आपका है काजीरंगा। काजीरंगा कब है? 1974 में तथा साइलेंट वैली आपका 1980 में है। तो इस अनुसार अगर विकल्प देखेंगे तो विकल्प आपका कौन सही होगा? डी। दो, दो नंबर, फिर चार, फिर तीन, फिर एक। विकल्प डी आपका सही होगा, दो चार तीन एक। आगे है पारिस्थितिकीय पदछाप के माप की इकाई क्या है? पारिस्थितिकीय पदछाप के माप की इकाई भूमंडलीय हेक्टेयर है। तो क्या होता है? एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को पारिस्थितिकीय पदछाप कहा जाता है। ठीक, अगला है निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ में स्थित है? इसमें कौन छत्तीसगढ़ में स्थित है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में स्थित है। अंसी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? कर्नाटक में है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान झारखंड में, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में और गु, गुगामाल गुगामल राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में आपका स्थित है। अगला है जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र और राज्य दिया गया। तो सिमलीपाल आपका कहाँ है? सिमलीपाल आपको पता ही होगा कहाँ है, उड़ीसा में है आपका सिमलीपाल उड़ीसा में। उसके बाद दिहांग दिबांग आपका अरुणाचल प्रदेश में है। नोकरेक, नोकरेक आपका मेघालय में है। कोल्ड डेजर्ट, कोल्ड डेजर्ट आपका कहाँ पे है? आपका हिमाचल प्रदेश में। तो ये आपका सुमेलित रूप है। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। भीतरकनिका गरान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भीतरकनिका कहाँ पर स्थित है? ये उड़ीसा में स्थित है। यहाँ वंशधारा और सुवर्ण रेखा नदियों के डेल्टा पर स्थित है। किसके? वंशधारा और सुवर्ण रेखा के नदियों पर स्थित है। और उसके बाद है यह पश्चिमी बंगाल में स्थित है। तो ये पश्चिमी बंगाल में नहीं स्थित है, उड़ीसा में स्थित है। तो इस तरह से इसमें देखेंगे तो दोनों विकल्प गलत हैं। ठीक, भीतरकनिका उड़ीसा के ब्राह्मणी और बैतरणी नदी के मध्य, ब्राह्मणी और बैतरणी नदियों के मध्य महानदी डेल्टा के क्षेत्र में अवस्थित है। ठीक है, तो ये आपका गलत है। यूनेस्को ने जुलाई 2016 में भारत के निम्नलिखित रा, किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था? तो 2016 में पूछ रहा है किसको राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर की सूची में सम्मिलित किया था? तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को। विकल्प आपका इसमें कौन सा है? नहीं, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को दिया गया है, ये सही है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान को 2016 में शामिल किया गया था। 2016 में घोषित संपूर्ण संपोषणीय विकास लक्ष्य सूचकांक में भारत का स्थान कितना था? तो ये आपका 110वां स्थान था। तो उस समय से कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये करंट से संबंधित है तो इसका कोई मतलब नहीं बनता है। ये आपका करंट से संबंधित है। अब सामान्य ज्ञान प्रादेशिक जो है उसको देख लेते हैं। भारत के समस्त राज्यों में क्षेत्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का क्या स्थान है? अभी मैंने प्रश्न पूछा था आप यूट्यूब पे, तो आप लोगों ने उसका स्थान काफ़ी लोगों ने गलत दिया था। तो उत्तर प्रदेश का जो है चौथा स्थान है। सर सबसे पहले राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश है आपका। फिर है निम्नलिखित में से किसका जन्म आगरा में हुआ था? तो आगरा में गालिब का जन्म हुआ था। किसका? आगरा में गालिब का जन्म आपके हुआ था। महान शायर जो गालिब थे उनका जन्म हुआ था। निम्नलिखित में से किस नगर में राजकीय ललित कला अकादमी उत्तर प्रदेश अवस्थित है? तो लखनऊ में ललित कला अकादमी अवस्थित है। अगला है निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी? उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? आप लोगों को पता होगा कि श्रीमती सुचेता कृपलानी जो थी वो प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी आपकी। इसमें दिया गया है उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी उन्नीस सौ तिरसठ से सड़सठ में थी, जबकि प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री और, और प्रथम राज्यपाल कौन थे? पंडित गोविंद बल्लभ पंत कौन थे? मुख्यमंत्री थे। श्रीमती सरोजिनी नायडू राज्यपाल थी प्रथम। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? इसमें आपको सही सुमेलित बताना है। तो लखीमपुर खीरी नक्काशीदार काष्ठ शिल्प सुमेलित नहीं है। खुर्जा मृतिका शिल्प से संबंधित है। मेरठ खेलकूद सामान, जलसेर ढालवी घंटिया घंटिया से संबंधित है। ठीक, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस स्थान पर मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है? तो गोवर्धन में मुड़िया मेला का पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। अगला है सुमेलित करना है जिला और उत्पाद। अली अलीगढ़, अलीगढ़ में किससे संबंधित है? अलीगढ़ आप सुने होंगे तो अलीगढ़ तालों से संबंधित है। फिरोजाबाद, फिरोजाबाद चूड़ियों से संबंधित है। और आपका इसमें देखेंगे कोई, आप फिर से देख लीजिए इसको। अलीगढ़, अलीगढ़ में क्या बनते हैं आपके? अलीगढ़ में आपके ताला बनता है। ठीक है, अलीगढ़ में ताला। और फिरोजाबाद में आपका क्या बनती हैं? चूड़ियाँ बनती हैं। उसके बाद मुरादाबाद में, मुरादाबाद में आपके पीतल के बर्तन बनते हैं। टांडा में विद्युत करघा उत्पाद है। ठीक, इस तरह से सही सुमेलित है।
निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य सही सुमेलित नहीं है? समसपुर पक्षी विहार। तो जो आपका समसपुर पक्षी विहार है वो आपका कहाँ स्थित है? समसपुर पक्षी विहार रायबरेली में स्थित है। नवाबगंज, नवाबगंज इलाहाबाद में, तो ये आपका सुमेलित नहीं है। बाकी बखीरा, संत कबीर नगर, सांडी, हरदोई में है। तो नवाबगंज पक्षी विहार इलाहाबाद में नहीं है। नवाबगंज पक्षी विहार आपका उन्नाव जिले में स्थित है। अगला है उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस मंडल में प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया था? तो इलाहाबाद में खोला गया था। अगला प्रश्न तर्क शक्ति से है, तो आप लोग तर्क शक्ति वाला देख लीजिएगा, आप इसको कर लीजिएगा। मैं धीरे धीरे कर दे रहा हूँ, आप रोक के इसको सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि इससे आप कोई मतलब नहीं है कि आप लोग जब करेंगे तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, आप लोग इसको स्लो मोशन में करके आप लोग इसको, अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप इसको कर सकते हैं। फिर गणित के भी कुछ प्रश्न आते हैं, लगभग पंद्रह क्वेश्चन इससे संबंधित आते हैं। उसके बाद इक्कीस नंबर तक आपका इससे संबंधित है। फिर है समसामयिकी। समसामयिकी से उस समय के समसामयिकी से कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि समसामयिकी जो है उस समय था, उस समय का रिपीट नहीं किया जाता है समसामयिकी। उसके बाद कुछ प्रश्न जो है विविध से आते हैं तो उससे संबंधित हैं, उसको हम देखेंगे। अब है किस वर्ष भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना हुई थी? तो भारतेंदु जो नाट्य अकादमी थी उसकी स्थापना आपकी 1975 में हुई थी। विकल्प ए आपका इसमें सही है। तो संस्कृति विभाग द्वारा 1975 में भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना की गई थी, जिसका 1981 में नाम परिवर्तित करके भारतेंदु नाट्य अकादमी कर दिया गया था। ठीक, पहले नाट्य केंद्र के रूप में फिर थी थी फिर उसके बाद अकादमी के रूप में कर दिया गया। निम्नलिखित में से किस स्थान को सितार और सुरभार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए जाना जाता है? ये आपका यूपी से है, इटावा, इटावा के जाना जाता है, इटावा। निम्नलिखित में से किसने शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी थी? तो रहीमुद्दीन खान ने शिक्षा दी थी। अगला है निम्नलिखित में से किस कौन परमवीर चक्र विजेता नहीं है? परमवीर चक्र विजेता नीरज कुमार सिंह नहीं है, बाकी सभी लोग परमवीर चक्र विजेता हैं। फिर अगला है सूची को सुमेलित करना है। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान अभियांत्रिकी, इसमें देख लेते हैं और इसको सुमेलित करने का प्रयास करते हैं कौन सही है। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान जो आपका स्थित है वो आपका नागपुर में स्थित है। कहाँ पर है? नागपुर। विकल्प आपका इसमें देखेंगे तो इसमें दो नंबर पे जाएगा। उसके बाद केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र, ये आपका मैसूर में स्थित है। उसके बाद केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? शिमला में। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? राजमुंद्री में आपका स्थित है। तो इस तरह से आपका सुमेलित होगा। अगर विकल्प की बात करें तो विकल्प बीस में आपका सही है।
अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसने पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक लिखी थी? तो पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक को रजनी कोठारी ने लिखी थी। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सही रूप में सुमेलित नहीं है? कौन सा सही रूप में सुमेलित इसमें से नहीं दिया गया है? तो इसमें आपके जो हैं अमजद अली खां पखवाज से संबंधित नहीं है, बाकी सुमेलित है। विलायत खां सितार से, अल्लाह खां तबला से, हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी से, अमजद अली खां पखवाज से नहीं संबंधित है, पखावज से नहीं संबंधित हैं। अहमद अमजद अली खान ग्वालियर के सोन सेनिया बंगस घराने से संबंध है, सरोद वादक से संबंधित है, न कि पखावत से। आगे है, निम्नलिखित में से कौन लोक संस्कृति को स्पष्ट करता है? लोक संस्कृति को कौन स्पष्ट करता है? सामान्य लोगों की संस्कृति की सांस्कृतिक परिपाटी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें आप देखेंगे कि इसमें सभी जो है, सभी सी और डी, इसमें जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे है आपका? मध्य प्रदेश में है। सरदार वल्लभ भाई पटेल उत्तर प्रदेश में है। तथा जो आपका इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय दिया गया है, आपका इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे है? रामपुर में है। ठीक है, रामपुर में अवस्थित है। जबकि आचार्य एन जी रंगा, अगला जो है Acharya N G Ranga agriculture university आपकी ये स्थित है गुंटूर आंध्र प्रदेश में, तो तेलंगाना में नहीं है, आंध्र प्रदेश में ही है। ठीक, अगला प्रश्न है, विनिमय साध्य विलेख अधिनियम प्रभावकारी कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बयासी में। कब प्रभावकारी हुआ था? उन्नीस सौ बयासी में प्रभावकारी हुआ था। ठीक, तो ये था आपका वीडियो, धन्यवाद।